यहाँ पर दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊंगा Realme के क्लीन अप स्टोरेज फंक्शन के बारे में। अब जैसे कि आपको ऑलरेडी पता ही होगा, इंडिया के अंदर क्लीन मास्टर बैन होने के बाद Realme वालों ने अपने सभी फ़ोन में से जो क्लीन अप स्टोरेज वाला फंक्शन था उसको भैया रिमूव कर दिया है। और उसके बाद में Realme वालों ने कम्युनिटी पोस्ट के जरिए बताया था कि भाई एक ब्रांड न्यू क्लीनर ऐप, मतलब एक brand new brand new clean up storage वाला function developed by Realme India, जो कि हमें देखने को मिलेगा Realme के डिवाइसेस के अंदर दिसंबर 2020 में। तो ऐसा Realme वालों ने बताया था भैया कम्युनिटी पोस्ट के जरिए। बट अभी दोस्तों यहाँ पे 2021 चल रहा है और Realme की तरफ से हमें कोई भी क्लीनर ऐप फिलहाल तो देखने को नहीं मिला। तो इस वीडियो में आपको यही सब बताऊंगा कि भैया Realme smartphones को कैसे आप ऑफिशियली क्लीन कर सकते हो, मतलब कोई भी थर्ड पार्टी ऐप आपको इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है, आप एकदम ऑफिशियली क्लीन कर पाओगे अपने Realme smartphones को। आप, आपके पास कोई से भी Realme device हो, आप भैया उसको एकदम बढ़िया तरीके से क्लीन कर पाओगे। जितने भी जंक फाइल्स है, जितने भी कैशेज फाइल्स वगैरह है, उनको भैया आप एकदम ऑफिशियल तरीके से क्लीन कर सकते हो without any third party apps. तो अगर आपको वो जानना है कैसे करते हैं तो वीडियो को आप पूरा देखो। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको आ, मैं आपको बता दूं कि अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम ग्रुप्स को और चैनल्स को ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से जाकर ज्वाइन कर लो। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको सभी के सभी लिंक्स मिल जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आपको जाना होगा ऐप मार्केट के ऐप इन्फो पे, ठीक है। जो ऐप मार्केट आपको एप्लीकेशन देखने को मिल जाता है Realme के डिवाइसेस के अंदर, तो उसके भैया आपको ऐप इन्फो में जाना है और उसके बाद में आपको ऊपर से कर देना है अनइंस्टॉल अपडेट्स, ठीक है। सबसे पहले आप अनइंस्टॉल अपडेट्स कर दो, उसके बाद में आपको दोबारा जाना है ऐप मार्केट के ऐप इन्फो पे। और अब दोस्तों आपको यहाँ पे करना है सबसे पहले फोर्स स्टॉप, और उसके बाद में आपको स्टोरेज में जाके, स्टोरेज यूसेज में जाके क्लियर डेटा कर देना है, ठीक है। उसके बाद में ये जो ऐप मार्केट है एकदम डिफॉल्ट वर्जन में वापस से आ जाएगा। अब दोस्तों आपको जाना होगा अपने फ़ोन के सेटिंग्स में, उसके बाद में आपको जाना होगा लैंग्वेज एंड रीजियन पे। फिर दोस्तों आपको रीजियन में सिलेक्ट करना है और आपको दोस्तों यहाँ पर सिलेक्ट करना है यूनाइटेड स्टेट्स। आप और भी दूसरे मतलब कंट्रीज़ को चूज़ कर सकते हो, लेकिन फिलहाल दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि आप यूनाइटेड स्टेट्स को सिलेक्ट करो। टेंशन मतलब हम इसको दोबारा वापस इंडिया कर देंगे, टेंशन वाली बात नहीं है। तो यूनाइटेड स्टेट्स सिलेक्ट करने के बाद में आपको भैया अपना जो ऐप मार्केट है उसको सबसे पहले ओपन करना है, उसके बाद में एग्री कर देना है। फिर दोस्तों आपको ऊपर से कर देना है स्केप, और मी वाले ऑप्शन में जाके आपको यहाँ पे एक अपडेट देखने को मिल जाएगा, जो कि होगा भैया 8.2.3 का एक अपडेट, जो कि ऑब्वियसली ग्लोबल अपडेट है। तो आपको सबसे पहले ये वाला जो अपडेट है इसको अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल हो जाने के बाद दोस्तों आपको सबसे पहले ऐप मार्केट को ओपन करना है और उसके बाद में आपको जाना है मी वाले सेक्शन पे। जैसे आप मी वाले सेक्शन में जाओगे, सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ सेटिंग्स में जाके, ये देख लो भाई 8.2.3 वाला जो ग्लोबल वर्जन है वो यहाँ पे दोस्तों सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। तो मी वाले सेक्शन में आप जैसे ही आओगे, यहाँ पे आपको क्लीन अप करके एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा डाउनलोड्स और अनइंस्टॉल ऐप्स के बीच में।
तो आपको दोस्तों इस वाले क्लीन अप ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों ये देख सकते हो जो क्लीन अप वाला फंक्शन है वो वापस से आपको मिल जाएगा ऑफिशियल तरीके से ऐप मार्केट के अंदर। मैं आपको बता दूं फ़ोन मैनेजर का जो क्लीन क्लीन अप स्टोरेज वाला जो फंक्शन था फ़ोन मैनेजर के अंदर, वो और ये जो ऐप मार्केट के अंदर है, इन दोनों का भैया मतलब काम करने का तरीका एकदम सेम टू सेम है। तो आप इस वाले क्लीन अप को भी यूज़ कर सकते हो। देखो यहाँ पे सिस्टम कैशे, साथ में अननेसेसरी कैशे, इसके अलावा जंक फाइल्स और साथ में जंक फ्रॉम एड्स, आप इन सब चीज़ों को भैया यहाँ से क्लियर कर सकते हो। तो आपको भैया कुछ इस टाइप का जो ऑफिशियल क्लीन अप स्टोरेज वाला फंक्शन है वो ऐप मार्केट के अंदर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अब देखो मेन प्रॉब्लम कहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ। अगर दोस्तों आप अपने फ़ोन के सेटिंग में जाके फिर लैंग्वेज एंड रीजन में जाके अगर दोस्तों आप यहाँ से कर दे तो दोबारा इंडिया, तो वो वाला जो क्लीन अप फंक्शन है वो वहाँ से गायब हो जाएगा। तो बेसिकली ये मेन प्रॉब्लम है। तो अभी दोस्तों क्योंकि आपके फ़ोन में ग्लोबल ऐप मार्केट इंस्टॉल हो चुका है, तो मैं आपको बता दूं नॉर्मली आप इसको ना इंडिया करके ही रखो, क्योंकि अगर आप इंडिया करके नहीं रखोगे तो जो सॉफ्टवेयर अपडेट्स है जो हर महीने आता है वो आपको नहीं मिलेगा। तो जब कोई भी आपको अपने फ़ोन को क्लीन करने, मतलब अगर आप मान लो आपके फ़ोन में बहुत सारा मतलब जंक ऐप्स वगैरह आ चुका है, अगर आपको कैशे वगैरह क्लीन करना है तो सिंपल से आप सेटिंग में आओ, फिर यहाँ पे लैंग्वेज एंड रीजन वाले सेक्शन में आके इसको आप कर दो यूनाइटेड स्टेट्स। उसके बाद में आप ऐप मार्केट में जाओ, फिर मी वाले सेक्शन में जाके सिंपल से आप क्लीन अप वाले ऑप्शन के जरिए जो फ़ोन है उसको भैया क्लीन कर दो। क्लीन करने के बाद में आप दोबारा अपने जो ओरिजिनल कंट्री है इंडिया, उसके अंदर दोबारा वापस से आ जाओ। तो अभी दोस्तों आपके पास सिर्फ इतना ही, मतलब मैं आपके लिए सिर्फ इतना ही कर सकता हूँ। देखो ये ट्रिक आई थिंक किसी ने आपको नहीं बताया होगा, मुझे लगता है सबसे पहले मैंने ही आपको ये बताया है। तो यहाँ पर दोस्तों कुछ इस तरीके से आप अपने फ़ोन को क्लीन कर सकते हो, आपको कोई भी थर्ड पार्टी ऐप्स को अपने फ़ोन में इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है। और जहाँ तक बात है ऑफिशियल क्लीन अप स्टोरेज और वायरस स्कैन वाला फीचर कब तक आएगा रियलमी की तरफ से, तो उसके रिगार्डिंग फिलहाल तो नहीं पता। रियलमी वालों ने बताया था दिसंबर 2020 के अंदर आ जाएगा, लेकिन अभी तक दोस्तों यहाँ पे जनवरी 2021 चल रहा है और अभी तक दोस्तों कोई भी ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है। तो जब कभी भी फ़ोन मैनेजर के अंदर हमें वो क्लीन अप स्टोरेज वाला फंक्शन देखने को मिलेगा, उसके रिगार्डिंग मैं आपको वीडियो बना के ज़रूर से बता दूंगा। लेकिन फिलहाल दोस्तों अगर आपको अपने फ़ोन को क्लीन करना है without any third party apps, तो आप दोस्तों इस तरीके कर सकते हो, ग्लोबल ऐप मार्केट को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लो, उसके बाद में आप वहां से जाके कर सकते हो। तो इतना ही दोस्तों इस वीडियो के अंदर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो। मिलता है आपसे अगले वीडियो में नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए ऐसे ही बने रहे, हमेशा स्मार्ट रहिए।
Now I gotta say goodbye.